नमस्कार, आशा है कि आप सभी अच्छे होंगे। आज हम भारत के विभिन्न स्टेडियमों और वो किस खेल से संबंधित है, किस राज्य में है, उसके नाम की चर्चा करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं। हमारा नरेंद्र मोदी स्टेडियम जी की एक लाख बत्तीस हज़ार बैठने की क्षमता है। यह क्रिकेट से संबंधित है। अहमदाबाद में, जो कि गुजरात राज्य में स्थित है, वहाँ पर है। विवेकानंद युवा भारती क्रीड़ांगन, जो कि कोलकाता, पश्चिम बंगाल में स्थित है। यह एथलेटिक्स और फुटबॉल के लिए जाना जाता है, जिसमें अड़सठ हज़ार दर्शकों के बैठने की क्षमता है। ईडन गार्डन्स, यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, कोलकाता, पश्चिम बंगाल में स्थित है, जिसमें अड़सठ हज़ार दर्शकों के बैठने की क्षमता है। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली एनसीआर में स्थित है। यह फुटबॉल और एथलेटिक्स का स्टेडियम है, जिसमें साठ हज़ार दो सौ चौवन दर्शक बैठने की क्षमता है। इकाना अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम, जो कि यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में स्थित है, जिसमें पचास हज़ार सौ दर्शक बैठने की क्षमता है। ई एम एस स्टेडियम, जो कि फुटबॉल खेल से संबंधित है, कोझिकोड केरल केरल में स्थित है, जिसमें पचास हज़ार दर्शकों के बैठने की क्षमता है। के डी सिंह बाबू स्टेडियम, यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में स्थित है, जिसमें पचास हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। वहीं डी वाई पाटिल स्टेडियम की बात करें, जो कि यह क्रिकेट और फुटबॉल खेल के लिए जाना जाता है, नवी मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, जिसमें पैंतालीस हज़ार तीन सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। वहीं बाराबती स्टेडियम की बात करें तो यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि कटक उड़ीसा में स्थित है, पैंतालीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता इसमें है। विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम, यह महाराष्ट्र के नागपुर शहर में स्थित है, जो क्रिकेट खेल से संबंधित है, जिसमें चौवालीस हज़ार नौ सौ चार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम, जो कि खेल संकुल के लिए जाना जाता है, तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है, जिसमें चौवालीस हज़ार चार सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। सैफई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, जो कि यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, उत्तर प्रदेश के सैफई में स्थित है, जिसमें तिरालीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम, यह महाराष्ट्र के पुणे शहर में है, जो कि क्रिकेट खेल से संबंधित है, जिसमें बयालीस हज़ार सात सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है।
राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि तेलंगाना हैदराबाद में स्थित है, जिसमें उनतालीस हज़ार दो सौ दर्शकों की क्षमता है। जे एस सी ए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि रांची झारखंड में स्थित है, जिसमें उनतालीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम यह क्रिकेट और फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि केरल के कोच्चि शहर में स्थित है, जिसमें चालीस हज़ार दर्शकों की क्षमता है। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम जो कि एथलेटिक्स और फुटबॉल खेल से संबंधित है, यह केरल के कोलालम में स्थित है, जिसमें चालीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। चेन्नई जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम यह एथलेटिक्स और फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि तमिलनाडु के चेन्नई में स्थित है, जिसमें चालीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। वहीं बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम की बात करें तो यह एथलेटिक्स खेल से संबंधित है, झारखंड में है, चालीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। डॉक्टर भूपेन हजारिका क्रिकेट स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि असम के गुवाहाटी शहर में स्थित है, जिसमें सैंतीस हज़ार आठ सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। अरुण जेटली स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि दिल्ली एनसीआर के दिल्ली में स्थित है, जिसमें पैंतीस हज़ार दो सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। बिरसा मुंडा स्टेडियम यह एथलेटिक्स व्यायाम से संबंधित है, जो रांची के झारखंड में स्थित है, जिसमें पैंतीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। अंबेडकर स्टेडियम यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि दिल्ली एनसीआर में स्थित है। अंबेडकर स्टेडियम में पैंतीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, बंगलुरु जो कि कर्नाटक में स्थित है, जिसमें तैंतीस हज़ार आठ सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। वहीं वानखेड़े स्टेडियम की बात करें तो यह मुंबई में स्थित है, जो क्रिकेट खेल से संबंधित है, जिसमें तैंतीस हज़ार एक सौ आठ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जो कि फुटबॉल खेल से संबंधित है, यह तमिलनाडु के कोयम्बटूर शहर में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। G M C Balayogi athletics stadium यह एथलेटिक्स और फुटबॉल खेल के लिए जाना जाता है, जो कि तेलंगाना हैदराबाद के शहर में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि तेलंगाना के हैदराबाद शहर में स्थित है। इसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। वहीं बख्शी स्टेडियम की बात करें तो यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो जम्मू और कश्मीर के श्रीनगर शहर में स्थित है, जो फुटबॉल खेल से संबंधित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। गुरु नानक स्टेडियम की बात करें तो यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि पंजाब के लुधियाना शहर में स्थित है, जिसमें तीन हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। महात्मा गांधी स्टेडियम जो कि क्रिकेट खेल से संबंधित है, यह तमिलनाडु के सलेम में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। होलकर क्रिकेट स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। इंदिरा गांधी स्टेडियम जो क्रिकेट खेल से संबंधित है, यह महाराष्ट्र के सोलापुर ज़िले में स्थित है, जो कि तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम यह छत्तीसगढ़ के राजनंदगांव में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। सेक्टर बयालीस स्टेडियम हॉकी खेल से संबंधित है, यह पंजाब के चंडीगढ़ शहर में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। बाईचुंग स्टेडियम जो कि यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, यह सिक्किम राज्य के नामची शहर में स्थित है, जिसमें तीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। ईस्ट बंगाल ग्राउंड यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि पश्चिम बंगाल के कोलकाता शहर में स्थित है, जिसमें तेईस हज़ार पाँच सौ दर्शकों की बैठने की क्षमता है। सवाई मानसिंह स्टेडियम यह राजस्थान के जयपुर शहर में स्थित है, जो क्रिकेट खेल से संबंधित है, जिसमें तेईस हज़ार एक सौ पचासी दर्शकों की बैठने की क्षमता है। मोहन बागान मैदान यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि पश्चिम बंगाल के कोलकाता शहर में स्थित है, जिसमें बाईस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। गुरु गोविंद सिंह स्टेडियम की बात करें तो यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो पंजाब के जालंधर शहर में स्थित है। बाईस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता इसमें है। इंदिरा गांधी स्टेडियम यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि नागालैंड के कोहिमा में स्थित है, जिसमें बीस हज़ार दर्शकों की क्षमता है। अन्ना स्टेडियम यह खेल संकुल के लिए जाना जाता है, जो कि तमिलनाडु में स्थित है, जिसमें बीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम यह हॉकी खेल से संबंधित है, जो कि उड़ीसा के राउरकेला में स्थित है, जिसमें बीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। डॉक्टर अखिलेश दास स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में स्थित है, जिसमें बीस हज़ार दर्शकों की क्षमता है। वीर सुरेंद्र साई स्टेडियम यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि उड़ीसा के संबलपुर में स्थित है, जिसमें बीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। पाटलिपुत्र खेल परिसर यह फुटबॉल खेल से संबंधित है, जो कि बिहार के पटना में स्थित है, जिसमें बीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। कीनन स्टेडियम यह जमशेदपुर जो कि झारखंड में स्थित है, क्रिकेट के लिए जाना जाता है, जिसमें उन्नीस हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है।
छत्रपति शाहू स्टेडियम यह एथलेटिक्स और फुटबॉल खेल के लिए है, जो कि महाराष्ट्र के कोल्हापुर में स्थित है, जिसमें अठारह हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। रविंद्र सरोवर स्टेडियम यह एथलेटिक्स और फुटबॉल खेल के स्टेडियम है, जो पश्चिम बंगाल कोलकाता में स्थित है। इसमें अठारह हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। कलिंगा हॉकी स्टेडियम यह हॉकी खेल से संबंधित है, जो कि उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित है, जिसमें पंद्रह हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम यह हॉकी खेल से संबंधित है, जो कि उड़ीसा के राउरकेला में स्थित है, जिसमें पंद्रह हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। I P C L sports complex यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि गुजरात के बड़ौदा में स्थित है, जिसमें पंद्रह हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है। माधव राव सिंधिया क्रिकेट ग्राउंड यह क्रिकेट खेल से संबंधित है, जो कि गुजरात के राजकोट में स्थित है, जिसमें पंद्रह हज़ार दर्शकों की बैठने की क्षमता है।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।